हेलो एंड वेल्कम बैक दोस्तों आपके अपने चैनल पेजस टुटोरियल पे तो आज का टॉपिक बड़ा ही सिंपल और बहुत ही ज्यादा इंपोर्टेंट टॉपिक है जो एक्जाम में 95 परसेंट चांसे जाने का में से यूमन मशीन इंटरेक्शन में से उसका नाम का है परसोना और उसके स्टेप्स बिजाइन किस तरह से होगा परसोना ठीक है तो आपका सिर्फ 10 सेकिंड लेना चाहता हो बोलना चाहता हो कि DWM का पेपर हो गया और जब मैंने टैली किया कि मेरे इंपोर्टेंस में से कितन आप क्वेश्चन्स आए तो अराउंड 85-95 मार्क्स के क्वेश्चन्स रिपीट हुए तो मैंने टाहता अगर आपने करके गए रहेंगे वही क्वेश्चन्स और मेरे सम्स देखके गए होंगे तो गारेंटी फिफिफ्टी प्लस आपका मार्क्स आने वाला है तो इसी तरह से हमाइ का भी इंपोर्टेंस आ जाएगा कली आ जाएगा ठीक है तो आप लोग देखना और वही क्वेश्चन करें क्योंकि यह पूरा थियरी सब्जेक्ट है पूरा पूरा एट से स्टार्ट के जैट तक पूरा थियरी सब्जेक्ट है तो इस पे बहुत से वीडियो तो क्योंकि basic रहता है एकदम simple रहता है आराम से कोई भी कर सकता है ठीक है कोई भी पढ़ सकता है इतना simple है और जिसने खुद से कुछ भी डिजाइन किया वगा कुद से तो उन लोके लिए तो सिर्फ एक बार देखने जितना है एक बार देक लिया वहोते और रच्छा लिए और अच्छा लिए सकते क्यूंकि उननलोंग्ने कुछ ने काम किया उस पर एँचे से लिख सकते और नहीं किया तो आपको रट्टा ही मारना पड़ेगा जो आप आते रहेंके तो दिखते परसो नहीं या लिखा क refers only TO create your product with a specific target in mind rather than generic one पर से परसोन meno का किसी की छवी पे हम लोग आगे बढ़ रहें तो वैसे ही परसोना क्या है एक टूल है ठीक है वो क्रियेट कैसे करेगा प्रोडक्ट जो स्पेसिफिक टार्गेट युजर है उसके सोच को अपने दिमाग में डालके उस तरह के से डेवलप करेगा ना कि खुद के टेक्निकली स सोच के कुछ अलग सा ही डेवलप करें वैसा नहीं तो यूजर सोच रहा है उसके सोच पर हमें कैसा बनाऊंगा नया जो बनेगा प्रोडक्ट ठीक है वो किस तरह से बनेगा तो यही होता है पर्सोना ठीक है तो सेकंड पॉइंट को क्या लिए पर्सोना इस वे तो मॉडल सम्माराइज एंड कम्मुनिकेट रिसर्च अबाउट पीपल हूव बिन अब्जॉर्ड और रिसर्च इन सम वेस मतलब यह कुछ लोगों ने वह चीज़े यूज कर लिए तो वह यूज कर लिए तो वह लोग क्या करेंगा आपको एक अच्छा तरीका बता सकते आपको एक एक्जांपल ले देते कि ओला में मैप्स के फंक्शन बहुत बिकार होते ठीक है वह लोकेशन समझ में नहीं आते अगर नया ड्राइवर रहता है तो गैरेंटी उसको तो कुछ पता ही ने चलता अगर आपने ट्रैवल किया रहेगा तो आपको गैरेंटी यह पता चलेगा क बहुत से ऑफ्टी में क्या बोल रहेऊ है तो कुछ तरीके से तो उसका बग निकाल सकते हो आप लोग डिफरेंट इफ्रेंट यूजर से मिलके जो वह चला रहा है जैसे रिक्षा वाले या कार वाले वो लोग उस तरीके से चला रहे तो वो लोग अपना experience चाहर करेंगे और उस experience पर आपको क्या एक नया बन प्रोडक्ट बनाना है जो वो सब प्रॉब्लम्स को सॉल्ड करें ठीक है तो बेसिक यही हो अचार पर्सोड फिट पॉइंट देखो क्या है गूड पर्सोड इस बेस्ट ऑन सॉलिड डेटा सॉलिड डेटा मतलब क्या आपने बहुत से यूजर से मिला और हर एक का राय जानने का कोशिश किया हर एक ने अपना एकस्पिनेंस चायर किया डेटिटिड टू डायट चैनल डायट वैबसाइट कि ये ये रहना चाहिए और ये ये नहीं रहना चाहिए ठीक और ये सही होना चाहिए पर्सो ना बेसिकली मिन्स यूजर एकस्पिरिएम गोल फिर देखो क्या है पर्सोड अल्सॉन iis यूजर परसोन और कस्टमर परसोन येस हम लोग किस से पूछ के नया चीज डिराइव कर रहे हैं उबसली यूजड जिसमें यूजड तो यूज़र ही हम लोग अच्छे से बता सकता है कि क्या-क्या कमिया है और क्या-क्या अच्छे फैक्टर है इस वेबसाइट या इस एप में ठीक क्या बोल सकते व्यू रखेंगे सामने कि देखो ये मल्टिपल यूजर का इस तरह से एक नया व्यू रखेंगे हम लोग ने जो इंप्रूव करेगा क्या उस एप के कर रहा है डिपेंडिंग यूजर रिव्यू तो मैं जो शुरुवात से बोलते आ रहा हूं कि हम लोग अंडेस्टैंड करेंगे क्या क्या चाहिए यूजर को और क्या-क्या प्रॉब्लम है उसमें जो यूजर हम लोग को बता सके ठीक है तो यह होता है बेसिक परसोना अब आ ने तो देखो यह स्टेप से कुछ दो दो चर्थ चे साथ स्टेप है तो इस साथ स्टेप में पूरा एक परसोना बना सकते हैं आप लोग तो देखो पहला क्या है आई यूजर को क्या चाहिए ठीक है वह हम लोग डोढ़ने की पोसिस करेंगे आई डिएंटिफाइज परे करेंगे कि what does the user really want ठीक है तो यह क्या होगा उसका पाइला सेप आइडेंटिफाइंग यूजर बीहवियर पैटन फिर सेकंड देखो क्या इंटर्वीव इस मेरेंटन फिर वगम हम लोगन क्या करेंगे पूर ंधिर करैंगे जो आगे बताओंगा किस तरह से जम करेंगे के थर्ड पॉइंट वो क्या है रेकरगनाइजिंग यूजर आ कर goes तो अगर इसमें क्या है कि यूजर का क्या-क्य रिस्पूंस आए क्या वो यह ओने एट्टांक्या मतलब किस तरह से यूज्टरों कि खुल के बताया कि क्या है उसमें क्या नहीं है ! फिर किसिकर्जन किस लेवल पर हुआ या single user ते या group of user ते प्लिव जो हम लोग क्या करेंगे question answer करेंगे कि भाई कि उससे आम लोग एक pattern बना सकते यूजर का thought process का pattern बना सके तो यह third point हो जाएगा फूर्थ जन्रेट है जन्रेट वेरियस यूजर कारेक्टरेशन एंड रिलेवेंट गोल तो येस डिपेंडिंडिंग और अल दिस त्री फैक्टर वी विल नौ जन्रेट वेरियस न्यू बग्स मतलब न्यू क्या बोल सकते हैं पैटन्स कि हम लोग को इस तरह से जो यूजर ने बोला हम लोग को आप हम लोग उसमें जन्रेट करेंगे कि यह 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 प्रॉब्लम है और वी आव टू सॉल्व इस रेमेडिस ठीक है तो हम लोग को उस पर काम करना है फिर फिफ्ट पॉइंट का है चेक्ट फॉर कम्प्लीटनेस ऑप दो येस अब गोल तो डिजाइन होगा तो फिर वह देखो कि क्या वह गोल ह चेक्ते तो बहुत अच्छी बात है तो वहीं होगा कि चेक करेंगी कितना गोल हम लोग कम्प्लीट कर सकते फिर लगों सेकेंड लास्ट प्रेब्स और वह यूजर येस तो जो डवलपर है उसको पूरा एक्सप्लेइन करना पड़ेगा कि भाई तेरको कुछ इस तरीके से जाना है कुछ इस तरीके से डवलप करना है कि जो उसमें नहीं था जो तरको इस तरीके से करना है कि यूजर जब वो यूज करेंगे तो और भी ज्यादा यूजर फ्रेंडली हो ठीक है और लास्ट डेप देखो तो अब हम लोग क्या कर सकतें डिजाइन कर सकतें वेरियस परसोना तो depending on all these six steps, factors, we will develop a new persona depending on what are the roles, what are the goals, what are the challenges, etc. कि क्या क्या करना है हम लोग को कि हम लोग एक अच्छा परसोना बना सके तो यही होता है परसोना देखो कि इतना सिंपल है कुछ ज्यादा है नहीं इसमें बहुत ही बेसिक बहुत ही इजी टॉपिक है जो कि आप खुझ से लिख सकते हो इसका नोट्स में डिस्क्रिप्शन में दे दूँगा तो आप लोग यह भी रेफर कर सकते हो और हर एक पॉइंट के पीछे step के पीछे तीन तीन लाइन लिखना पड़ेगा बस और आपको दस माक वहीं के वहीं मिल जाएंगे पांच के लिए भी आता है कभी-कभी छोटा नहीं तो दस तो मैं सजेशन देना चाता हो कि देखो हमाई का मेरा साइट ज्यादा वीडियो ना है क्योंकि पूरा थेरी है और जिसका इंगलिश अच्छा है और जिसने कभी कुछ डेवलप किया है खुछ से जिन्दगी में अभी तक कि कुछ आप बनाया हो किसी चीज पर खेला है या कुछ किया है तो येस उसके लिए तो बहुत ही चिंदी सब्जेक्ट है यह एक बार उसने देख लिया तो सब हो जाएगा ऐसा कुछ भी इसमें हाट नहीं है कि कुछ नहीं होगा और ज फीडबैक आया है मुझे कि थैंक्स यार यह वीडियो आया आपके तो इसलिए तो ऐसे ही वीडियो आते रहेंगे और देखते रहें और तीन अच्छे काम करिए जो मैं हमेशा बोलता हूं लाइक शेर और सब्सक्राइब और हां वह घंटी का बटन दबा देना क्योंकि ब बहुत ज़्यादा एल्फ करने वाला ठीक है तो मिलते हैं अगले वीडियो में आपके टॉपिक के साथ है